सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं Krishnagopal Pandey आपका स्वागत करता हूं। आज का विषय है विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र तथा इसका पाठ करने के लाभ आदि की संपूर्ण जानकारी। यदि आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। विष्णु सहस्त्र नाम भगवान विष्णु के एक हजार नामों वाला एक स्तोत्र मंत्र है। प्रत्येक नाम भगवान विष्णु के किसी न किसी गुण को सूचित करता है। महाभारत के अनुशासन पर्व के एक सौ उनचासवें अध्याय में इस स्तोत्र का उल्लेख मिलता है। इस स्तोत्र मंत्र में तीन भाग हैं। पहले भाग में युधिष्ठिर का भीष्म पितामह के पास जाने का उल्लेख है। दूसरे भाग में भीष्म पितामह द्वारा युधिष्ठिर को भगवान विष्णु के एक हजार नामों का उपदेश देने का उल्लेख है और तीसरे भाग में भगवान विष्णु के सहस्त्र नामों को सुनने अथवा पाठ करने से होने वाले लाभ का विवरण है। अब हम बात करेंगे भगवान विष्णु के सहस्त्र नामों की उत्पत्ति कैसे हुई। महाभारत का युद्ध समाप्त होने के पश्चात युधिष्ठिर मन ही मन दुखी रहने लगे और अपने आप को अकेला तथा अशांत अनुभव करने लगे। वे सोचने लगे कि अब मेरे जीवन का कोई उद्देश्य शेष नहीं रह गया है। ऐसी स्थिति में मैं जीकर क्या करूंगा। तब भगवान श्री कृष्ण ने उनकी यानी युधिष्ठिर की व्यथा को समझा और उन्हें मन और हृदय की शांति का उपाय जानने के लिए भीष्म पितामह के पास जाने की सलाह दी। श्री कृष्ण की सलाह पर युधिष्ठिर वाणु की सैया पर लेटे हुए भीष्म पितामह के पास गए और उनको अपने मन की व्यथा बताई और उनसे पूछा, सभी लोकों में सर्वोत्तम देवता कौन है? सांसारिक जीवन का लक्ष्य क्या है? किसकी स्तुति और अर्चना करने से मानव जीवन का कल्याण होता है? सबसे उत्तम धर्म कौन सा है? किसके नाम का जप करने से जीव को संसार के बंधन से मुक्ति मिलती है? युधिष्ठिर के इन प्रश्नों के उत्तर में भीष्म पितामह ने कहा कि जगत के प्रभु, देवों के देव भगवान विष्णु सभी लोकों में सर्वोत्तम देवता हैं। उनके सहस्त्र नामों का जप करने से, उनकी अचल भक्ति से, स्तुति से, आराधना से और नमन आदि से मनुष्य को संसार के बंधन से मुक्ति मिलती है।
यही सर्वोत्तम धर्म है। इसके बाद भीष्म पितामह ने युधिष्ठिर को विष्णु के सहस्त्र नाम और उन नामों के महत्व का उपदेश दिया। अब हम बात करेंगे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने के लाभ क्या हैं। इस स्तोत्र का प्रतिदिन एक पाठ करने से धन और स्थिर लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। गर्भवती महिला इसका पाठ करती है या इन सहस्त्र नामों को सुनती है तो उसे श्रेष्ठ संतान की प्राप्ति होती है। धर्म की कामना करने वाला धर्म को प्राप्त करता है। इसका पाठ करने वाले व्यक्ति का भाग्य हमेशा उसका साथ देता है। जपकर्ता को मानसिक शांति मिलती है, अवांछित चिंताओं और विचलित विचारों से मुक्ति मिलती है। सकारात्मक और रचनात्मक ऊर्जा का संचार होता है। विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ करने से जीवन में आने वाली चुनौतियों, बाधाओं और खतरों का सामना करने का साहस बना रहता है। मन में शांति का अनुभव होता है। सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त होती है और उत्तम सुखों की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम संबंधी जानकारी का विवरण समाप्त हुआ।